Hi guys, welcome back to my channel. I hope you all are doing great. तो कल वाले lecture में हम लोगों ने ये वाली थ्योरम स्टार्ट की थी, that is fundamental theorem of finitely generated abelian groups. इसी थ्योरम का हमारे पास एक और नेम भी है, that is structure theorem of finitely generated abelian group. ठीक है, कल हम लोगों ने केस वन तक डिस्कस किया था, तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि केस वन में हम लोगों ने क्या डिस्कस किया। तो इसके स्टेटमेंट में हमारे पास ये था कि अगर हमें गिवन है कि ए कोई finitely generated abelian group है, तो हम ए को डीकम्पोज करके लिख सकते हैं finite number of cyclic groups के डायरेक्ट सम में, जिसमें जो साइक्लिक सम है, मतलब जिस जितने भी हम लोगों ने साइक्लिक सम्स लिए हैं वो तो Finite है इन नंबर में, पर जो ये खुद इंडिविजुअल साइक्लिक सम है वो सारे के सारे इनफाइनाइट है। It means C one C two up to C K, ये तो है मेरे पास finite number of cyclic groups, पर सी वन इटसेल्फ उसके अंदर कितने एलिमेंट्स होंगे, इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे। ठीक है, तो इसी तरीके से C two and up to C T C K तक, ठीक है, सब में अपने लिए क्या होंगे, इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे। तो हमें क्या प्रूव करके देना था ये चीज़, और फिर हमें दिखाना था कि जितने भी हम लोगों ने साइक्लिक सम लिए हैं वो सारे के सारे इनफाइनाइट है, या फिर अगर हम कुछ ले लें लाइक के से कम जे, हाँ हम अगर जे सपोज कर लें कि जे मेरे पास साइक्लिक सम है और उन सब के ऑर्डर क्या है, M one M two up to M J, और ये सारे ऑर्डर क्या करेंगे, एक दूसरे को डिवाइड करेंगे, प्लस जे से ज़्यादा यानी J plus one J plus two up to C K तक, वो सारे क्या होंगे फिर इनफाइनाइट होंगे। ठीक है, तो हमें ये चीज़ प्रूव करके देनी थी। केस वन में हम लोगों ने क्या प्रूव करके दिया कि जितने भी हम लोगों ने साइक्लिक सम लिए हैं that is C one C two up to C K, ये सारे के सारे क्या है, इनफाइनाइट है। ठीक है, हम लोगों ने क्या किया, हमें गिवन था कि जो ए है मेरे पास एक finitely generated abelian group है, तो हम लोगों ने इसका एक जनरेटिंग सेट ले लिया जिसमें के नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, और के के ऊपर फिर हम लोगों ने इंडक्शन अप्लाई कर दी, like K equals to one के लिए अप्लाई किया, फिर हम लोगों ने अज्यूम किया कि के माइनस वन के लिए तो ये ट्रू ही होगा। फिर हम लोगों ने थर्ड केस में प्रूव किया कि अब हमें के एलिमेंट्स के लिए दिखाना होगा। अब थर्ड केस में हम लोगों ने केस वन डिस्कस किया था, जिसमें हम लोगों ने क्या किया, जो ए है कैपिटल ए है उसके लिए एक जनरेटिंग सेट लिया that is small A one A two A three up to A K. ठीक है, और फर्दर इंटीजर्स कुछ लेट किए that is X one X two up to X K, और ए सेट की जो हम लोगों ने लीनियर कॉम्बिनेशन बनाया कुछ इस तरीके से, जिसको हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर वन मार्क किया। अब ये जो लीनियर कॉम्बिनेशन है ये लीनियरली इंडिपेंडेंट है, तो जितने भी इंटीजर्स यानी कि X one X two up to X K हम लोगों ने लिए वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे, ज़ीरो हो जाएंगे। ठीक है, तो मेरे पास यहाँ से एक कंडीशन आई थी। फिर हम लोगों ने ये प्रूव करवाया कि ये जो इक्वेशन वन में रिप्रेजेंटेशन हम लोगों ने ली है ये यूनिक है, और इसे प्रूव करवाने के लिए हम लोगों ने इसी की जैसी एक और रिप्रेजेंटेशन ले ली, दोनों को इक्वेट किया, ये कंडीशन अप्लाई की, ठीक है, इक्वेशन नंबर वन की, और फिर भी हमारे पास रिजल्ट यही आया कि ये जो दोनों इक्वेशंस हैं ये दोनों आपस में इक्वल हैं, जिससे ये प्रूव हुआ कि जो हमारे पास ए है finitely generated abelian group उसके पास यूनिक रिप्रेजेंटेशन होती है, ठीक है। फिर हम लोगों ने इसी ए के ऊपर साइक्लिक सम के साथ एक डायरेक्ट सम की प्रॉपर्टी अप्लाई की। जो मेरे cyclic groups हैं वो सारे के सारे जनरेटेड थे ए आई के साथ, ठीक है। और इस तरीके से हम लोगों ने प्रूव करवाया कि जो मेरे पास साइक्लिक सम है उन सब का जब हम डायरेक्ट सम करेंगे तो साइक्लिक सम में कितने एलिमेंट्स होंगे, सब में इनफाइनाइट एलिमेंट्स होंगे। और इस तरीके से हम लोगों ने हमारा केस वन कंप्लीट किया था। अब हम लोग यहाँ आज हमारे इस लेक्चर में केस टू डिस्कस करेंगे, ठीक है। और इसमें हमें क्या प्रूव करके देना होगा कि के हमारे पास के नंबर ऑफ साइक्लिक सम है, के सब, के से थोड़े से कम हम लोग ले लेंगे, लाइक जे मेरे पास C one C two up to C J तक जो साइक्लिक सम है उन सब का जो ऑर्डर है वो है M one M two up to M J. ये सारे ऑर्डर्स क्या करते हैं, खुद को क्या मतलब एक दूसरे को क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। अब जे से ज़्यादा जो हो गए that is J plus one J plus two up to K, ये साइक्लिक सम बचे मेरे पास। ये साइक्लिक सम सारे के सारे क्या होंगे, इनफाइनाइट नंबर होंगे, इनफाइनाइट होंगे। मतलब जैसे सी जे प्लस वन है, सी जे प्लस वन में कितने एलिमेंट्स होंगे, इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे, ठीक है। तो ये cyclic groups जो मेरे पास पीछे से बचे, हमें अब ये कंडीशन प्रूव करके देनी है। Suppose that A has no generating set of K elements with condition 1. हम लोगों ने केस वन में लिया था कि के के पास, सॉरी ए के पास क्या है, एक जनरेटिंग सेट है that is A one A two up to A K, ठीक है, यानी कि के एलिमेंट्स का एक जनरेटिंग सेट है ए के पास। अब केस टू में हम लेके चल रहे हैं कि नहीं, उसके पास कोई भी जनरेटिंग सेट नहीं है और ना ही उसके पास कोई ये कंडीशन गिवन है कि ये वाली दैट इज़ जितने भी एक्स हैं इंटीजर्स हैं वो सारे क्या है ज़ीरो, तो ये कंडीशन भी नहीं है उसके पास। That is then given any generating set a1 a2 up to ak of A, there exist integers not all zero such that this representation, ये रिप्रेजेंटेशन ही हमें इक्वेशन वन में ली गई थी। अब अभी तक इन्होंने क्या बोला कि सपोज करो कि ए के पास अब कोई भी जनरेटिंग सेट नहीं है और ना ही उसके पास कोई ये कंडीशन है कि उसके जितने भी इंटीजर्स हैं वो सारे के सारे ज़ीरो हैं। तो इट मीन्स अब उसके पास एक ऑपोजिट कंडीशन है कि अगर सारे के सारे जनरेटिंग सेट है ही नहीं है, सारे के सारे जो इंटीजर्स है वो भी ज़ीरो नहीं है, मतलब नॉट ऑल ज़ीरो लिखा है ना यहाँ पे कि सारे के सारे ज़ीरो नहीं है, कुछ हो सकते हैं और शायद कोई भी ना हो ज़ीरो, ठीक है। तो सच दैट उसकी ये वाली रिप्रेजेंटेशन हम लोग लेके चले थे। अब इसके आगे मैं एक नेगेटिव लगा दूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, नेगेटिव है इधर जाके फिर भी उसने ख़त्म हो ही जाना है, तो एक नेगेटिव लगाया। अब ये समीशन है, इसको मैंने ये सारे के सारे जो सीरीज़ है इसको समीशन की फॉर्म में लिख दिया मैंने, जिसमें जो आए है वो किससे वेरी कर रहा है, वन से लेके के तक, कुछ नहीं किया, बस इसको शॉर्ट करके इस तरीके में लिखा है, ठीक है। From above discussion we can assume that जो एक्स आई है वो ग्रेटर देन ज़ीरो है। कहते हैं हम अब तक हम लोगों ने जो डिस्कशन की है उससे ये चीज़ हम लोग अज्यूम करके चल सकते हैं कि जो एक्स आई है उसकी वैल्यू क्या है, ग्रेटर देन ज़ीरो है for some I. Consider now all possible generating sets of A with K number of elements. कहते हैं कि अब क्या करो, एक जनरेटिंग सेट, अब हम क्या करेंगे, हम लोग जितने भी पॉसिबल जनरेटिंग सेट्स ए के पॉसिबल है ना, वो सारे के सारे हम लोग कंसीडर करके चलेंगे, लेकिन उन जनरेटिंग सेट में एलिमेंट्स कितने होने चाहिए, के एलिमेंट्स का जनरेटिंग सेट होने चाहिए वो। Now let x is equals to, मतलब एक्स हम लोगों ने कोई सेट लिया जिसमें x one x two up to x k, ये सारे क्या है मेरे पास इंटीजर्स है। ये मेरे पास जो हमारे पास finitely generated abelian group A given है उसकी रिप्रेजेंटेशन है, जिसमें जो एक्स आइज है वो सारे के सारे क्या है, ग्रेटर देन ज़ीरो है, ठीक है, और आई की वैल्यू वेरी कर रही है from one two up to k, ठीक है, फॉर सम जनरेटिंग सेट। और अब हम लोगों ने एक जनरेटिंग सेट ले लिया कैपिटल ए का, that is A one A two up to A k. अब हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, take m be least positive integer that occur as a component in any k tuples in X. ये जो आप देख रहे हो x one a one x two a two x k a k, इन सबको हम लोग क्या बोलते हैं, tuples. Like x one a one ये एक टपल है, एक्स टू ए टू ये एक टपल है, ठीक है। तो कहते हैं कि सपोज करो कि हमारे पास कोई एम वन है जो कि सबसे छोटा पॉजिटिव इंटीजर है, मतलब इससे ज़्यादा छोटा कोई नहीं हो सकता, यहाँ पे गिवन है that is least positive integer, जो कि किस में अकर कर रहा है, कोई ना कोई एक कंपोनेंट में अकर कर रहा है किसी भी के टपल्स में। Like for example x one a one है, एम वन इसमें भी अकर कर सकता है, या टू या तो एम टू एक्स में अकर कर सकता है, या किसी में भी के टपल्स है मेरे पास टोटल में के टपल्स में से किसी में भी एक में एम वन अकर कर सकता है, ठीक है। Without loss of generality, we may take M1 to be the first component for some generating set A1, A2 up to AK। तो कहते हैं विदाउट लॉस ऑफ जनरलिटी, मतलब अब M1 है वो किसी भी टपल में आ सकता है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सपोज करके चलेंगे कि जो M1 है वो फर्स्ट टपल में ही आ रहा है, जो M1 है वो के टपल्स में सबसे पहले नंबर पे ही आ रहा है, ठीक है। अब तक तो जो, जो जनरेटिंग सेट है वो मेरे पास क्या है, A one A two up to A k. Generating set का क्या मतलब होता है कि किन एलिमेंट्स की हेल्प से मेरे पास पूरा का पूरा जो ग्रुप है वो जनरेट हो रहा है, तो इन एलिमेंट्स की हेल्प से हो रहा था पूरा का पूरा ग्रुप जनरेट, ठीक है। तो हम लोगों ने ले लिया कि जो एम वन है सपोज कर लो वो टपल वन में ही आ रहा है, ठीक है। तो उस अब रिप्रेजेंटेशन कुछ इस तरीके से हो जाएगी, एक्स वन की जगह पे क्या आ जाएगा, एम वन आ जाएगा, बाकी की सारी सीरीज एज इट इज़। इसको हम लोगों ने मार्क कर लिया इक्वेशन टू, ठीक है। और यहाँ पे हमें ऑलरेडी गिवन है कि हम लोग जो एम वन है वो लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसी के ऊपर डिवीजन एल्गोरिदम लगा देंगे। फॉर एग्जांपल मैंने एक्स आई को डिवाइड किया है एम वन के साथ because a least positive integer, तो मेरे पास क्यू आई आया है कोई क्वोशंट और आर आई आया है कोई रिमाइंडर। तो ये मेरे पास थी मेरी डिवीजन एल्गोरिदम, ठीक है। और जो आर आई है रिमाइंडर है मेरा वो वेरी कर रहा है ज़ीरो से लेकर एम वन तक, ठीक है। यही सेम इक्वेशन मैंने यहाँ पे लिखी और इसको मार्क कर लिया as an equation number three.
अब एक्स आई की यही वैल्यू यानी इक्वेशन नंबर थ्री को हम लोग सब्सटीट्यूट कर देंगे इक्वेशन नंबर टू में, ठीक है। अब एक्स आई है तो सबसे पहला एक्स आई मेरे पास क्या है, टू है, तो आई की वैल्यू को टू सब्सटीट्यूट करो लेफ्ट हैंड साइड में भी और राइट हैंड साइड में भी। फर्स्ट टपल तो हम लोगों ने एज इट इज़ रहने दिया, तो एक्स टू की वैल्यू आ गई यहाँ पे, एक्स थ्री की वैल्यू आ गई यहाँ पे और एक्स के की वैल्यू आ गई। राइट हैंड साइड तो जीरो ही है तो जीरो हो गई। अब क्या करो, एम वन मतलब जिन जिन टर्म्स में एम वन है ना वो सबको एक साथ कर लो और एम वन उनमें से कॉमन निकाल दो, ठीक है। तो ब्रैकेट में ये चीज़ आएगी प्लस बाकी सारी टर्म्स को एज इट इज़ लिख दो। अब ब्रैकेट में जितनी भी टर्म आई है ना उस सबको बी वन लेट कर लो और इक्वेशन नंबर फोर मार्क कर दो, ठीक है। तो अब बी वन है, हमने इस सबको क्या ले लिया बी वन, तो अब वैल्यू को सब्सटीट्यूट करो यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा एम वन बी वन और बाकी की सारी की सारी सीरीज एज इट इज़, और इसको मार्क कर लो इक्वेशन नंबर फाइव। तो अब हमें ये प्रूफ करके देना है कि जो बी वन हमने लिया है ना वो क्या है, ज़ीरो के इक्वल नहीं आना चाहिए। हमें यही प्रूव करके देना है अब कि जो बी वन है वो नॉट इक्वल्स टू ज़ीरो है। तो हम लोग सपोज करके चलेंगे कि जिन जो बी वन है वो क्या है, इक्वल्स टू ज़ीरो ले लो आप। तो इक्वेशन नंबर फोर मेरे पास क्या थी ये, ठीक है। अब इस इक्वेशन नंबर फोर में हम लोग क्या चेंज कर सकते हैं, अगर मेरा बी वन ज़ीरो है तो यहाँ पे ज़ीरो आ गया। मैं क्या करूँगी, सारी की सारी सारी की सारी सीरीज़ को except A one, except A one सारी की सारी सीरीज़ को लेफ्ट हैंड साइड पे शिफ्ट कर दूँगी। तो मेरे पास इक्वेशन कुछ इस तरीके से आ जाएगी, ए वन के इक्वल ये सारी term with negative sign common हम लोगों ने बाहर निकाल लिया, ठीक है। अब जो ए है मेरे पास उसका जनरेटिंग सेट हमने जो लेट किया था वो क्या था, A one A two up to A K, ठीक है। बट अब जो नई इक्वेशन आई है उसके हिसाब से मेरा जनरेटिंग सेट क्या बन रहा है, A two A three A K, क्योंकि अब इसमें तो ए वन है ही नहीं है, ठीक है। तो मेरा ये बन गया, जो लेके चले थे वो था के एलिमेंट्स का सेट, लेकिन जो आया है वो क्या है, के माइनस वन एलिमेंट का सेट, जो कि कॉन्ट्राडिक्शन है। जबकि हमने बोला कि जो के है वो लीस्ट स्मॉलेस्ट है, यानी कि के, के से कम तो कोई हो ही नहीं सकता, तो के माइनस वन कहाँ से आ गया, इसलिए कॉन्ट्राडिक्शन हो गई, यानी कि बी वन की वैल्यू जीरो हो ही नहीं सकती, क्योंकि बी वन की वैल्यू अगर हम जीरो लेके चल रहे हैं तो मेरे पास एक कॉन्ट्राडिक्शन अराइज हो रही है, ठीक है। तो इट मीन्स जो बी वन है वो क्या है, जीरो के इक्वल नहीं है। तो अब मेरे पास इक्वेशन नंबर फोर क्या बनेगी, अब मेरा जो बी वन है वो नॉट इक्वल टू जीरो है तो वो as it is B one रहेगा। अब क्या करो, सारी की सारी सीरीज को एक्सेप्ट ए वन वापस से लेफ्ट हैंड साइड पे शिफ्ट करो, तो मेरे पास इक्वेशन कुछ इस तरीके से आ जाएगी। डन। अब इससे क्या पता चल रहा है, A one A two up to A K, ये तो हम लोग लेट करके ही चले थे यहाँ पे कि भाई मेरे पास ये जनरेटिंग सेट गिवन है, लेकिन अब जो ये इक्वेशन आई है उसके हिसाब से तो लग रहा है कि B one A two A three A K सारे के सारे जनरेटिंग सेट है, क्योंकि अब देखो जो ए वन है वो किससे जनरेट हो रहा है, सारे के सारे इन्हीं एलिमेंट से हो रहा है ना, तो ये सारे इसके जनरेटिंग सेट हो गए, ठीक है। बाय अज्यूम्ड कंडीशन, ये वाली अब जनरेटिंग सेट की बात हो रही है, that is B one A two up to A K is generating set, ठीक है, ये चीज़ हम लोगों ने ऊपर बना दी। And M one is least positive integer, ये भी हम लोग लेके चले। In any X one X two up to X K belonging to capital X, ये सारे क्या है मेरे पास इंटीजर्स हैं। ये सारी वही चीज़ें हम लोगों ने लिखी जो ऊपर अभी हम लोगों ने लेट की या फिर हम लोग प्रूफ करके हटे हैं, ठीक है।
तो आई होप आप लोगों को यहाँ तक तो चीज़ें क्लियर होंगी। लाइक like, मैं आप लोगों को यही एडवाइस करूँगी कि केस टू देखने से पहले आप लोग प्लीज़ यहाँ तक, यानी कि केस वन तक जो लेक्चर हम लोगों ने कल देखा ना, उसको ज़रूर देखो एक बार, बिकॉज आप लोगों को बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो वहीं से होने वाली है। मैंने तो अभी जो स्टार्टिंग में दो तीन मिनट इसमें दिए हैं आपको एक्सप्लेन करने में, वो बहुत एक रफ आइडिया था कि हम लोगों ने क्या किया कल के लेक्चर में। But it will be very good कि अगर आप लोग उस लेक्चर को देखने के बाद इसको कंटिन्यू करोगे तो ठीक है, तो आपको भी इजी होगा समझने में। अगर आपको कोई भी डाउट्स आएंगे या कुछ भी होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में या फिर टेलीग्राम ग्रुप में पूछ सकते हो, ठीक है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो इतना हो गया है हमारे पास अब यहाँ तक। अब हम लोगों ने जब डिवीजन एल्गोरिदम लगाई थी तो उसमें आर आई की जो कंडीशन ली थी वो ये थी, यही सेम कंडीशन आप दोबारा ले लो यहाँ पे, ठीक है, हम लोगों ने लिख ली। अब इस कंडीशन में क्या करो, यहाँ पे हमें गिवन है कि आर आई की जो वैल्यू है वो greater than equals to zero हो सकती है। तो अब आप क्या करो, आर आई की वैल्यू को ज़ीरो सब्सटीट्यूट कर दो। अब अगर आप आर आई की वैल्यू को इक्वेशन नंबर फाइव में ज़ीरो सब्सटीट्यूट करोगे तो मेरे पास आर आई की टर्म्स कितनी है, आर टू से स्टार्ट हो रही है, आर टू से लेके आर के तक सारी की सारी टर्म्स में आर है, तो इट मीन्स ये सब क्या हो जाएंगी, ज़ीरो हो जाएंगी। तो मेरे पास पीछे से सिर्फ और सिर्फ एम वन बी वन बचेगा, तो एम वन बी वन किसके इक्वल आ जाएगा, ज़ीरो के इक्वल आ जाएगा, और इसको आप मार्क कर लो इक्वेशन नंबर सिक्स, ठीक है। Now let C one be cyclic group generated by B one. कहते हैं आप लेट कर लो, अपनी तरफ से कोई भी चीज़ लेट कर लो कि जो सी वन है वो मेरे पास एक कोई cyclic group है जो कि किससे बना है, बी वन से बना है, यानी कि सारा का सारा cyclic group जनरेटेड किससे है, बी वन से। तो मैं इसको इस तरीके से लिख सकती हूँ, that is C one is equals to generated by B one, क्योंकि इन ब्रैकेट्स का जो वी शेप ब्रैकेट है इनका मतलब ही होता है ये एक सिंबल है एक तरीके का, जब हमें बताना हो कि कोई भी मेरा ग्रुप है वो किससे जनरेट हुआ है तो उस एलिमेंट को इन ब्रैकेट्स के बीच में रख दो। Done. Now by equation number six order of C one कितना हो जाएगा, उतना ही जितना ऑर्डर ऑफ बी वन होगा। कैसे, क्योंकि जो सी वन है वो बना किससे है, बी वन से, ठीक है, और जितना ऑर्डर यानी जितने एलिमेंट्स बी वन में होंगे उतने ही सी वन में होंगे, इसलिए ऑर्डर ऑफ सी वन किसके इक्वल आ जाएगा, ऑर्डर ऑफ बी वन के, और ऑर्डर ऑफ बी वन क्या है, एम वन है, क्योंकि बी वन के साथ कितने एलिमेंट्स जुड़ रहे हैं, एम वन एलिमेंट्स जुड़ रहे हैं, तो मेरे पास क्या आ गया, order of C one M one के इक्वल। अब लेट करो कि अब तक हम लोग ए ए एल ग्रुप की बात कर रहे हैं, लाइक ए ग्रुप हमारे पास गिवन था, that is finitely generated abelian group. अब एक और ग्रुप ले लो, सब ग्रुप ले लो, एक कोई ए का ही एक सब ग्रुप ले लो ए वन, जो कि किससे जनरेटेड है, उसका जनरेटिंग सेट क्या है, A two A three up to A K. और अब ए टू से लेकर ए तक कितने एलिमेंट्स हो गए, that is K minus one elements हो गए, ठीक है, यानी कि जो ए वन है वो किससे जनरेटेड है, के माइनस वन एलिमेंट से जनरेटेड है। तो अब हमें ये प्रूव करके देना है कि जो मेरा पूरा का पूरा ए ग्रुप जिसकी हम लोग बात कर रहे थे वो किससे बना है, C one cyclic group, direct sum, Sub group A one C one का डायरेक्ट सम ए वन के साथ अगर हम लोग करवाते हैं तो पूरा का पूरा ग्रुप ए आएगा हमारे पास, ये हमें प्रूव करके देना है, ठीक है। फॉर एवरी एक्स, एक्स किसमें से बिलोंग कर रहा है, इस एलिमेंट से बिलोंग कर, ग्रुप से बिलोंग कर रहा है, सॉरी ए से, जिसमें जनरेटिंग सेट क्या है, B one A two up to A K, इस जनरेटिंग सेट ऑफ ए, ठीक है। ये चीज़ हम लोगों ने प्रूव की थी पीछे कि जो मेरा ए है उसका एक जनरेटिंग सेट बी वन से आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो हम लोगों ने इस चीज़ को एज इट इज़ यहाँ पे यूज़ किया अब, ठीक है। तो मैंने क्या किया, इसकी एक रिप्रेजेंटेशन लिख ली, जो एक्स है वो किसको बिलोंग कर रहा है, ए को, तो एक्स मेरे को पूरा का पूरा ग्रुप ही जनरेट करवाना है और इसी ग्रुप का एक एलिमेंट ले लिया एक्स, और जिसकी रिप्रेजेंटेशन है ये एन आई क्या है, इंटीजर्स हैं सारे के सारे। पहले हम लोग इंटीजर्स ले रहे थे X one X two up to X K, अब हम लोगों ने इंटीजर्स ले लिए N one N two up to N K, ठीक है। बी वन मेरा जनरेटिंग सेट है, ए टू और सारे के सारे एलिमेंट के क्लीनर कॉम्बिनेशन में लिख दिया, जिससे ये चीज़ प्रूव हो गई जो मेरा ए है, ठीक है, वो किसके इक्वल है, that is C one plus A one, यानी सी वन के एलिमेंट्स को जब मैं ऐड करूँगी सब ग्रुप ए वन के एलिमेंट्स के साथ, तब जाके मेरे पास पूरा का पूरा ग्रुप सी सी आ जाएगा, ठीक है। तो अब इस यहाँ तक तो हम लोगों ने प्रूव कर दिया। अब नेक्स्ट हमें क्या प्रूव करके देना है कि जो direct to prove direct sum C one का इंटरसेक्शन जब मैं ए वन के साथ करवाऊंगी ना तो कुछ भी कॉमन नहीं आना चाहिए, यानी कि फाइव डिसजॉइंट सेट है, यानी सी वन का अगर हम लोग ए वन के साथ को इंटरसेक्शन करवाएंगे तो दोनों में कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं होना चाहिए। हमें ये प्रूव करके देना है, जो कि हम लोग हमारे नेक्स्ट लेक्चर से स्टार्ट करेंगे। आज के लेक्चर में हम लोग इतना ही डिस्कस करेंगे, क्योंकि अगर मैं इससे ज़्यादा करवाऊंगी तो वो ओवरडोज हो जाएगा आपके लिए। तो अब नेक्स्ट हम लोग जितना भी पोर्शन पेंडिंग है वो हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में कवर अप करेंगे, ठीक है। टिल दैट टाइम आप दोनों लेक्चर्स को अच्छे तरीके से देखिए प्लीज़, कल वाला भी और आज वाला भी, ठीक है। ये थ्योरम बहुत लेंथी है, इसीलिए मैंने इसको बहुत ज़्यादा पार्ट्स में करवा रही हूँ ताकि आप लोगों को समझने में भी ईजी हो और अगर आपके कोई भी डाउट्स आते हैं तो आप लोग मुझसे पूछ सकें, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ इसको गो थ्रू करो दोनों पार्ट्स को, अपने डाउट्स पूछिए मुझसे, और फिर उसके बाद हम लोग थर्ड पार्ट में अपना बाकी का पोर्शन कंप्लीट करेंगे, ठीक है। Thank you guys.